HELLO Guys, aaj मैं अपना Jio के SIM को BSNL में पोर्ट करने जा रहा हूं। अगर आप भी चाहते हैं अपने SIM को पोर्ट करना तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरह आप भी SIM को अपना पोर्ट कर सकते हैं। चाहे आप जो भी कंपनी का यूजर हो, airtel यूजर हो, vi यूजर हो या चाहे Jio यूजर हो, किसी भी कंपनी का यूजर क्यों ना हो, आप अपना SIM को पोर्ट कर सकते हैं। आप जो भी कंपनी का SIM यूज करते हैं, मैं Jio का यूज करता हूँ और आज मैं अपना Jio के SIM को BSNL में पोर्ट करूंगा और आपको लाइव दिखाऊंगा कि किस तरह से पोर्ट करना है। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मैसेज को ओपन करना है। मैसेज को ओपन करने के बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे एक प्लस का निशान दिखाई देता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपको जिसको भी आप मैसेज सेंड करते हैं उसमें आपको एक नंबर लिखना होगा, वन नाइन डबल जीरो इसको लिखना है। और लिखने के बाद से दोस्तों आपको मैसेज में टाइप करना है, चाहे आप कोई भी कंपनी का SIM यूज करते हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा कैपिटल में port, P O R T space आपको मोबाइल नंबर। मैं मोबाइल नंबर अपना नहीं दिखा सकता हूँ, आपको मैं एक बार और बता दे रहा हूँ, P O R T space mobile number, जो भी लिखिएगा आप कैपिटल में लिखिएगा। उसके बाद आपको सेंड कर देना है। मैसेज को सेंड करने के बाद से दोस्तों कंपनी के द्वारा आपको तुरंत रिप्लाई में एक मैसेज आएगा। यहाँ पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, वो नंबर है वन नाइन जीरो वन, इस पे आपको मैसेज आया होगा और यहाँ पे दे रहा है the U P C for your mobile number. यहाँ पे मेरा मोबाइल नंबर है और आपको यहाँ पे porting कोड दिखाई दे रहा है। ये porting कोड मैं आपको नहीं दिखा सकता, ये एक प्राइवेसी है। तो यहाँ पे porting कोड दिखा रहा है और टाइमिंग भी दिखा रहा है। आपने देखा मैंने porting कोड निकाला है आपके सामने। अब इस porting कोड को मुझे जिस कंपनी के पास जाना है, जैसे कि मुझे BSNL के पास जाना है तो मैं BSNL के जो SIM बेचते हैं उनके पास जाऊंगा और जाने के पास कुछ डॉक्यूमेंट्स मेरे को लगेगा। जैसे कि मैं अपना आधार कार्ड ले जाऊंगा उनके पास में और आधार कार्ड दिखाऊंगा, porting कोड को दिखाऊंगा और porting कोड को दिखाने के बाद से वो कुछ प्रोसेस करेंगे और प्रोसेस करने के बाद वो मुझे एक नया SIM देंगे BSNL का और कुछ टाइमिंग लगेगा, टाइमिंग के बाद वो SIM port हो जाएगा। तो दोस्तों यह रहा पोर्ट करने का पूरा ए टू जेड प्रोसेस। लेकिन इसके बाद आपको कुछ परेशानियां आएगी। क्या आपको कंपनी कॉल करके बार बार परेशान करेगी या फीडबैक पूछेगी या नए नए ऑफर देगी या पूछेगी आपसे कि आप क्यों पोर्ट कराना चाहते हैं, आपको हमारी सेवा में क्या कमी लगी है। तो ये सब आपको फालतू जवाब देने का कोई दरकार नहीं है। आप बोलिएगा ये मेरी मर्जी है, आपको उनका कोई रिस्पॉन्स नहीं देना है। आपने माइंडसेट बनाया है कि मुझे इस कंपनी से इस कंपनी में जाना है तो जाना है। तो दोस्तों यह रहा porting करने का ए टू जेड प्रोसेस। लेकिन इसके बाद भी अगर आप चाहते हैं कि मुझे अपना porting कोड को कैंसिल करना है तो वन नाइन डबल जीरो पर आपको फिर से मैसेज करना पड़ेगा कैंसिल लिखकर। आपका porting कोड कैंसिल हो जाएगा, आपका मोबाइल नंबर पोर्ट होने से बच जाएगा। तो दोस्तों यह रहा फुल porting करने का ए टू जेड प्रोसेस। कैसा लगा वीडियो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आप कब अपना SIM को पोर्ट कर रहे हैं आप ये हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।